दियर स्टूरेंट्स अभी हम इस वीडियो में html के कुछ बेसिक टाक्स करेंगे तो सबसे पहले नौटपैट खोलेंगे नौटपैट ओपन करने के बाद यहां पर शुरुआत में ही html लिकेंगे after that head and next title title में मैं दे रही हूं बीजी कलर फोंट अभी हम दो ही करेंगे and title tag finish और भी कर लेते हैं जैसे की बी आर जिसको हम break tag बोलेंगे after that body body tag open करेंगे body के अंदर हम tag देंगे b z color after that यहां लिखेंगे after that body tag close करेंगे head and html को close करेंगे अब इसे हम save करेंगे मैंने इसे b z color के नाम से save किया dot html अब इसे save करने के बाद मैंने यह देखा कि यहां पर देखिए मेरा फिर से एक icon create हो गया है इसका नाम है b z color अगर यह icon create नहीं होता है तो आप यहां internet explorer पर जाकर ctrl f दबाके यह file browse कर सकते हैं तो यहां icon create हुआ हुआ है जब मैं इसे double click करूंगी तो यह देखिए मैंने background में yellow color दिया था यहां मैंने font color नहीं दिया जो मैंने पिछली वेडियो में दिया था तो इसके लिए यह मेरा font बिलकुल small है जो one size में है one to seven तक हम font size ले सकते हैं अब हम फिर से अपने paste पर चलते हैं seven font font face is equal to में हम दे देते हैं times new roman यहां area भी दे सकते हैं and color अब yellow के उपर मैं जो color है वो दे रहती हूं blue यहां पर यह tag finish हुआ है यह देखिए यह इसके अंदर attributes है font size seven आप one seven तक दे सकते हैं one size seven तक font face मैंने दिया है times new roman color जो है वो मैंने दिया है blue अब मैं इसे save करती हूं और वापिस यह जो मेरा internet वाला page है browser वाला इसे मैं refresh करती हूं तो यह देखिए guys welcome to my online classes जो है blue color में हो गया है मेरा text और यह tag proper work कर रहा है next tag जो है वो है br अब आप एक और line add करना चाहते हैं जैसे welcome to my online class यहां पर आप कुछ और लिखना चाहते हैं उसके लिए यहां पर आप दीजिए br tag और फिर लिखिए अब मैं इसे save करती हूं देखिए वैसे मैंने इसे एक ही line में लिखा है देखिए वैसे मैंने इसे एक ही line में लिखा हुआ है बट जब हम इसे web browser पे run करेंगे इसे f5 की रबाएंगे अपने computer की तो यह देखिए यह मेरा next line पे आ गया है इसे कहेंगे break और जो br है वो एक empty tag है और बाकी head html title यह देखिए जो शुरू हो रहे हैं और last में बंद हो रहे हैं यह सब आपके container tag है झाल झाल